सर्दिग का मोसम है इस मोसम में हमारी पाचन सक्ती बढ़ जाती है सर्दिग का मोसम है कि मौसम में खान-पान खास होना चाहिए इस समय सभी लोग गरिष्ट भुजन जिसे तला भुना परांठे समोसे कचोड़ी खुब घी मकषन ड्राइपूर पिन्यादी लेना पसंद करते हैं लेकिन यह उचित नहीं है आपको सयमित भुजन करना चाहिए अगर आप गरिष् बनाए रखने के लिए हमें अपने भुजन में फेर बदल करने चाहिए हम जिंसा भुजन करते हैं उसका असर हमारे तन वा मन दोनों पर होता है सल्दियों में हमें अपने खाने में चावल, गेहों के अलावा बाजरा, मक्का, जौर आधी भी सामिल करना चाहिए यह ना के पूश्टिक होते हैं बलकि इनके सेवन से हमारे सरीर की प्रती रोधा चमता भी बढ़ती है इन में बिटामिन, प्रोटीन, फाइवर और आइरन बहुत अधिक मातरा में पाया जाता है यहाँ पर हम आपको सर्गियों के 10 बिसेस आहर बता रहे हैं जिनका प्योग करने से आप ना केबल पूरे बर्स स्वस्थ रह सकते हैं बलकि आप पर उम्र का असर भी नजर नहीं आएगा दोस्तो मेरा नाम करने आईए शुरू करते हैं दोस्तो आगे बात करने से पहले बताना चाहूँगा यदि आपने अभी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया रहे तो पीड इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजे तकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिल सके हैं चली हम बात करते हैं अब सर्दियों के 10 बिसेस आहर के बारे में पहला हरी सब्सक्राइब अब सर्दियों के मौसम में पालक, सर्सों, बथवे का साग, मेथी, गोबी आदी का नित्य प्रियोग करना चाहिए इसमें भरपूर मात्रा में एंटियोक्सिडेंट होते हैं इसमें आइरन, केलसियम, पोटेशियम और मेगनीशियम खूब होता है इन सब्सक्राइब अब सर्दियों में फाइवर की पिर्चूर मात्रा होती है हरी पत्तेदार सब्सक्राइब हमारे शरीर की पिर्तिरोधक चमता को मजबुत बनाती हैं इनका रोज सेवन करने से डाइबिटीज का खतरा कई गुना कम हो जाता है हरी सब्सक्राइब हमारी आखों के लिए भी बेहत लाबदायक होती हैं और यह कैंसर के रोप्थाम में कारगर हैं नित्य हरी सब्सक्राइब लेने से जोडों का दर्द भी दूर रहता है हरी सब्सक्राइब सभी कुम्र के लोगों को अनिवारे रोप से लेना चाहिए दूसरा आमला आमले को आयरुबेज में अमरत फल कहा गया है आमला stoked के लिए काफी फाइदेंद होता है आमले में दो संतरे जितना vitamin C होता है vitamin C को अच्छा antioxidant माना जाता है इसलिए आमला खाने का सबसे बड़ा फाइदा यही है कि इसे लेने वाला जल्दी बूरा नहीं होता इसमें सुगर कम होती है और फाइवर अधिक होता है इसलिए इसे डेली खाने से पाचन तंतर मजबूत और स्वस्त बनता है यह सरीर की रोग पृती रोग चमता को बढ़ाता है आमला सरीर में मेटामॉलिज्म को बढ़ाता है इस सरीर से बजन कम होता है आमला हमारी आप्खों के लिए अतिधिक फाइदे मंद है आमला लिगर को मजबूत करता है इसके सेबन से सरीर का रख्त भी साफ होता है त्वचा और बालों के लिए भी अच्छा है हासा में बाल पकने की समस्या को दूर करता है पोलेस्ट्राल को कम करने में भी सहायक है सर्दियों के दिनों में रोज कच्चे आमले का सेवन करने से दांत बहुत मजबूत हो जाते हैं साथ ही सरीर में उर्जा का संचार भी होता है इसलिए आमले का नियमत रूपसत सेवन जरूर करना चाहिए तीसरा तिल विशेशकर सर्दियों में तिल का सेवन हमारे शरीर के लिए अतियन्त लाफदायक होता है सर्दियों में तिल वा तिल का तेल दोनों ही सेवन आवश्य ही करना चाहिए आयरुवेद में तिल गरम, भारी, कफ पित्तिकारक, बल बर्धर, बालों के लिए हितकारी इस तनों में दूद उत्पन्न करने वाला मल्रोधत और बातनाशक माना जाता है हमारे देश में प्राचीन काल से ही सर्दियों में तिल को खाने की परमपरा है तिल में प्रोटीन, केल्सियम, आईरन, आक्चेलिक एसिप, अमीनोएसिप, बिटामिन B, बिटामिन C और बिटामिन E प्रिचुर मातरा में होता है काले तिल और सफेद तिल दोनों ही लाबदायद में इन दोनों का औसधी रूप में भी प्रियोग किया जाता है सर्दियों में तिल के सेवन से, सरीर के बहुत से रूप दूर होते है तिल के तेल से, नित्त मालिस करने से, तचाव मुलायम और चमकदार होती है शरीर में रख्त का संचार बहतर होता है सर्दियों में तिल और गुड दोनों को समान मातरा में लेकर उसके लड़ू बना ले और फिर डैली दो बार एक-एक लड़ू दूद के साथ ठाने से तनाव, मांसिक दुरवलता और कमजोरी दूर होती है, सरीर को शक्ती मिलती है सांस फूलना बंद हो जाता है, तिल के इन लड़ूं का लगातार दो महीने तक सेवन करने से बुड़ापा दूर रहता है मुहासों, कमरदर्द, बदंदर्द, पेटदर्द, सूकी खासी, खूनी या बादी, पुरानी बवसी, कब, शरीर के घाव, सूजन, तवचा, बालों और बार बार पैसाव आने की परिसानियों आदी में यह रामबान का काम करता है प्रती दिन रात्री में तिल को खूप चबा चबा कर खाने से दात मजबूत होते हैं तिल की गजग, रेवनियां और लड़ुवादी सर्दियों में शरीर को उस्मा पिरदान करते हैं चलिए आगे बात करते हैं चार नंबर ड्राइपूड सर्दियों में ड्राइपूड से अर्थात सूखे मेवों का आवश्य ही शेवन करना चाहिए सूखे मेवों में एनर्ची और पोशक तक्व भरपूर होते हैं मेवों में मौझूद तत्व सरीर को बीमारियों से दूर करके उसे रोगों से लड़ने की सक्ति प्रदान करते हैं ड्राइपूड में ओमेगा 3 एसिड, प्रोटीन, फाइवर, हॉलिक एसिड, बिटामिन E और बिटामिन B6, कैलसियम, मैगनिसियम, आदी भरपूर मातरा में होता है ड्राइपूड में ओमेगा 3 एसिड होता है, जो ब्लड प्रिशर को कंट्रोर करने के साथ ही अलजाइन आदी बीमारियों से भी बचाता है इसमें बिटामिन E भी होता है, सूखे मेवों में ओलिक और पैल मेट ओलिक ऐसिड बिद्दमान होता है, जो LDL अर्थाथ खराब कोलिस्ट्राल को कम करके HDL यानि की अच्छे कोलिस्ट्राल को बढ़ाता है अक्रोट, काजू, बादाम, पिस्ता, ये हमारे दिल, धिमाग, आँखों, बालों, हड्डियों और तौचा के लिए अतनतर लाबदायक होते हैं इनके सेवन से कैंसर जिनसे घातक रोगों से भी बचाव होता है पांचवा, गाजर सर्दियों में गाजर का अवश्चे ही सेवन करना चाहिए गाजर असानी से उपलब्द होने वाला सस्ता और बहुत ही अच्छा आहार है गाजर खाने से हमारी रोग प्रतिरोधत चमता बढ़ती है गाजर में बिटामिन ए फिर्चूर मातरा में होता है इसलिए यह हमारी तचा और आँखों के लिए डैबी ये वरदान है गाजर में बीटा के रोटीन होता है जो की पुरसों के लिए बहुत आवश्यक है गाजर पीलिया की प्राकृतिक उसदी है इसका सेवन बलड केंसर और पेट के केंसर में भी लाबदायक होता है गाजर खाने से पुरसों की प्रिजन सक्ति बढ़ती है नित्य गाजर का सेवन करने से हमारा पाचन तंत्र ठीक तरीके से काम करता है गाजर हिर्दय के लिए भी लाबदायक है इसके सेवन से हड़िया मजबूत होती है और गटिया में भी लाब मिलता है गाजर को रक्त शूदर भी कहा जाता है गाजर का सेवन करने से पैसाब खुलकर आता है डेली गाजर के जूज का सेवन करने से आखों की रोशनी बढ़ती है दिल मजबूत होता है, रंग गुरा होता है और तवचा में भी चमक आती है गाजर का सलाद, अचार, मुरब्बे, हलवे, जूज, आदि किसी भी रूप में सेवन अवश्य ही करना चाहिए चटवा है बाजरा, कुछ अनाज ऐसे होते हैं जो सर्दी में सरीर को ज़्यादा कर्मी देते हैं इनमें सबसे प्रमुख अनाज है बाजरा, सर्दी के दिनों में बाजरे की रोटी जरूर खाना चाहिए बाजरे में बहुत से स्वास्त बर्धक गुन होते हैं दूसरे अनाजों की अपिक्षा बाजरा में सबसे ज्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है जिस से स्वास्त ठीक रहता है। बाजरा में सरीर के लिए बहुत से आवश्यक्तत जिसे फाइवर, कैलसियम, मैगनेशियम, ट्रिप्टोफेन, बिटामिन वी, एंटी ऑक्सेंट आदी भरपूर मात्रा में पाय जाते हैं। बाजरे की रोटी या टिक्की आदी खाने से सरीर का ठंड से बचाव होता है। लेकिन सर्दियों में अदरक का सेवन किसी न किसी रूप में अवश्य ही करना चाहिए। मधु में कैंसर जिसे रोगों में विशेस लावकारी होता है अध्रक को अवरी कैंसर इस्तन कैंसर प्रोस्टेट कैंसर या कॉलोन कैंसर के लिए इलाज में भी लाबदायत माना गया है अध्रक को मधु में यानि डायविटीज के बचाओ और उपचार दोनों में बहुत अस सरकारी माना गया है अध्रक के तक ग्लूकोज को सनायो कोश्काओं तक पहुशाने की प्रिक्रिया बढ़ा सकते हैं इससे उच्च रखते चाब सरकारा इस तरको काबू किया जा सकता है सोदों से पता चला है कि अध्रक मदू में पीडित के लीवर, किड्नी और केंद्रिये तंत्री का तंत्र को सुरक्षित करता है अध्रक मोतियाविंद का खत्रा भी कम करती है सरदियों में अध्रक के सेवन से हाई ब्लड पिशर और हिदर रोप से भी बचाव होता है अध्रक के सेवन से सरीर की सूजन भी कम होती है और मासिक धन की परेशानियों में भी कमी आती है आठवा है शहद शहद को भी आयरुबेद में अम्रत कहा गया है सहद के सेवन से सरीर स्वस्त, सुन्दर, निरोग और उड़जावान बनता है बैसे तो सभी रित्मों में सहिद के सेवन से लाब मिलता है लेकिन सर्दियों में तो सहिद का प्रियोग बहुत गुनकारी होता है सर्दियों में गुनगुने दूद में रोजाना एक चम्मत सहिद डालकर लेने से सरीर में चुस्ती और फुर्ती बनी रखती है मास्पेसियां बलबान होती है सर्दियों में तवचा रुखी हो जाती है इसमें सहद बहुत ही अच्छे मास्टराईजर का काम करता है सहद आँखों की रोशनी बढ़ाने अस्तमा, रख, सोधन, दिल को मजबूत करने और हाई ब्रट पिशर को कंट्रोल करने में बहुत उपयोगी होता है सहद के सेबन से आँखों की रोशनी बढ़ती है और मोतिया बिंचेंसी बीमारियां भी दूर होती है रोज सहद के सेबन से पेट साफ रहता है डेली एक चम्मस सहद को टमाटर या संत्रे के रस के साथ लेने से कबज दूर रता है शहद को पानी में मिला कर कुल्ले करने से मूँ के चाले ठीक हो जाते है दात के दर्द में रूई की फ़ाय को सहद में भिगो कर दर्द वाली जगह पर रखने से सीखर ही आराम मिलता है सरदियों में कफ जमा होने पर शहद और प्याज के रस को समान मातरा में लेने से सारा कफ निकल जाता है और आतों में जमी बिशेलिक तत्वी भी साफ हो जाती है अद्रक के रस और शहित को समान मात्रा में लेने से खांसी और सांस संबंदी परेसानिया दूर हो जाती है नवा है मूंगफली सरदियों के मौसम में अगर आपने मूंगफली का शेवन नहीं किया तो सरदियों का मज़ा ही नहीं दिया दोस्तों मूंगफली को गरीवों का बादाम कहते हैं लेकिन यह है बहुत गुरों की खान इसके सेवन से ठंड़ से बचाव होता है और सरीर को उठजा मिलती है मूंगफली एक बहतरी एंटी आक्सिडेंट है इसमें प्रोटीन, बिटामिन E, बिटामिन B, कार्वो हाइडरेट और बिटामिन B कॉंपलेक्स अच्छी मातरा में पाया जाता है मूंगफली के सेवन से तनाव अबसाथ कम होता है और तवचा भी खूब सूरत होती है मूंगफली खाने से दिमाग भी तेज होता है बेली कम से कम 50 ग्राम मूंगफली अवश्य ही खाना चाहिए लेकिन मूंगफली का एक साथ बहुत अधिक सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें पूज्या की मातरा अधिक होती है दिल और बीपी के मरीजों को अधिक नमकीन या तली हुई मूंगफली का सेवन नहीं करना चाहिए दसवा गुड़ गुड़ और चीनी दोनों ही गन्ने के रश से बनते हैं लेकिन चीनी बनने पर उसके आईरन तत्व, पोटेशियम, गंधग, फास्पोरस और केलसियम आधी सभी आवश्यक्तत्व नस्ट हो जाते हैं लेकिन गुड़ में ये सभी तत्व पूर्णत्या मौजूद होते हैं गुड़ विटामिन A और विटामिन B का बहतर स्रोत है गुड़ को प्राकृतिक मिठाई कहते हैं गुड़ में कई ऐसे लाबकारी कुन होते हैं जो हमारे स्वास के लिए बेहत फाइदे मन्द होते हैं गुड़ को सेहत का खजाना भी कहा जाता है गुड का सेवन करने से पाचनतंत्र सही रहता है यह प्राकृतिक तरीके से ताजे गन्ने की रस्त तैयार किया जाता है चूंकि इसके सेवन से सर्दी कम लगती है इसलिए सर्दियों में इसका सेवन अधिक मात्रा में किया जाता है सर्दियों के दिनों में गुर का सेवन अम्रत के समान माना गया है इसकी तासीर गरम होती है इसी कारण इसके सेवन से सर्दी जुकाम और कप से सीख रही रहात मिलती है गुर के सेवन से गले और फेंपों के संक्रमन के इलाज में बहुत अधिक साहिता मिलती है गुर में magnesium प्रिचुर मातरा में पाया जाता है गुर खाने से हमारे सरीर की मासपेशियों, नसों और रटवाईकाउं को तकान से राहत मीनती है गुर पोटिशियम का भी अच्छा स्रोत माना गया है गुर्ग के नियमेत रूप से सेवन करने से सरीर का रख चाप नियंत्रित रहता है जिन लोगों को सरीर में खून की कमी होती है गुर्ग उनके लिए बरदान है गुर्ग में आईरन बहुत अधिक मात्रा में पाये जाता है इसलिए इसके सेवन से सरीर में हिमोगलोविंग का इस तर बढ़ाने में सहायता मिलती है गुर्ख पेट की समस्याओं को दूर करने में बहुत हील सहायक होता है गुर्ख के नियमे शेवन से पेट में गैस बनना और पाचन सम्मन्दी सभी समस्याओं दूर रहती है खाना खाने के बाद गुर्ट का सेवन करने से पाचन तंत्र सोचारू भूट से कारी करता है गुर्ट में कैल्सियम, खास्पूरस और जस्ता भी होता है जो हमारे स्वास्ट को बहतर बनाए रखने में मदद करता है जिन महिलाओं को मासिक ध्रम के दोरान दर्द रहता है उन्हें गुर्ट खाने से दर्द में राहत मिलती है गुर्ट हमारी तुचा के लिए अत्यंत लाबदायक है इसके सेवन से रक्त साफ होता है, तुचा निखा राता है कील मुहासों की परेशानियां भी दूर रहती है गुर्ट खाने से हमें तुरंत ऊजा मिलती है जब भी धकान या कमजोरी महसूस हो तो गुर्ट खाएं इससे तुरंत आराम मिलता है इसमें ऐलर्जी से लड़ने बाले तर्टो होते है इसलिए दमा के मरीजों के लिए गुर्ट का सेबन बेहद ही हाइदे मन रहता है मैं आशा करता हूँ कि आपको यह जनकरी बहुत अच्छी लगी होगी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियोस हमने अपने चैनल पर अपलोड की है तो प्लीज इस चैनल पर विजिट करें इस चैनल को सब्स्राइब करें ताकि उन वीडियोस को भी आप देख सकें दोस्तों इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्त सौंधर और इंट्रेस्टिंग इंफॉमिशन के साथ वीडियोस लेकर आते हैं ताकि आप समय के अनुसार हो रहे बदलाव के साथ अपने आपको भी अपडेट कर सकें दोस्तों मैं आसा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को जरूर आप अपने दोस्तों में सेहर करेंगे तो मिलता हूँ मैं ऐसी ही रोचक जहनकारी के साथ अगड़ी वीडियो में आपका दिन सुभ हो नमश्कार